Hello friends, welcome to roshniscuisine. आज हम लोग बनाने वाले हैं vada pav, वो भी 4 तरीके से। कोई रेगुलर vada pav नहीं बनाएंगे, हम लोग स्ट्रीट स्टाइल में बनाएंगे। तो चलिए बनाते हैं इसे।
तो इसके लिए मैंने लिया है पाव, उसके साथ
बड़ा, फिर शेजवान सॉस, बटर और हमारा green chutney, onion pakoda और चीज स्लाइस। पहला वाला जो पाव हम लोग बनाएंगे उसमें onion pakoda रख के ग्रिल करेंगे इसको। देखिए ऐसे मैं बटर लगा रही हूँ। आज हम लोग रेगुलर vada pav नहीं बना रहे हैं फ्रेंड्स, कुछ डिफरेंट बनाएंगे जैसे स्ट्रीट स्टाइल में बनता है। और उसके ऊपर शेजवान सॉस, ये butter, schezwan sauce, onion pakoda का सारा वीडियो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और उसके ऊपर थोड़ा सा green chutney, green chutney का भी मैं वीडियो लिंक आपको दे दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। और इसके ऊपर हम लोग onion pakoda रख के ऐसे इसको ग्रिल कर देंगे थोड़ा सा, तो बहुत ही बढ़िया टेस्टी लगेगा ये। दूसरा जो पाव है ये chutney pav है और इसमें खूब सारा बटर ऐसे लगेगा स्प्रेड करके। ये मैंने veggie Paaji street food channel में देखा था, मुंबई का डिफरेंट vada pav, मुझे बहुत ही बढ़िया लगा। जैसे हम लोग यहाँ इंडिया से बाहर रहते हैं फ्रेंड्स, तो हमें ये स्ट्रीट फूड नहीं मिलता, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है इसे घर में डिफरेंट स्टाइल में बना के खाने के लिए। तो देखिए इसमें बटर लगा दिया और green chutney, बस ये हमारा चटनी पाव रेडी हो गया है। तीसरा पाव बनाएंगे और यहाँ पे देखिए ये पाव यहाँ पे जो मिलता है थोड़ा बड़ा रहता है, तो मैंने थोड़ा सा नीचे से इसको कट किया है ताकि हमें इजी हो खाने में। और यहाँ पे मैं पाव में शेजवान सॉस लगाऊंगी, ये भी बहुत टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। आप पार्टी में ऐसे डिफरेंट टाइप्स का बना के फ्रेंड्स लोगों को खिला सकते हैं, बहुत बढ़िया लगेगा। और इसके ऊपर हम लोग ऐसे वड़ा रखेंगे, बस ये एक हो गया, ये शेजवान पाव हो गया हमारा। फोर्थ टाइप में भी हम लोग ऐसे बटर ऐसे स्प्रेड करेंगे। आप डिफरेंट वैरायटी का बना सकते हैं फ्रेंड्स। ये जो बटाटा वड़ा मैंने बनाया यहाँ पे मैंने फ्राई किया है, नॉन फ्राइड वर्जन का भी मैं वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। और इसके ऊपर फिर से ऐसे शेजवान सॉस, आपको जितना तीखा पसंद है आप उसके हिसाब से इसमें स्प्रेड कीजिए। और उसके ऊपर ऐसे green chutney, बहुत चटपटा लगेगा। और यहाँ पे एक ऐसे चीज स्लाइस और एक बटाटा वड़ा, बस ये भी हमारा रेडी हो गया। देखिए फ्रेंड चारों टाइप्स के बन गए। बस इसको मैं थोड़ा सा ग्रिल करूंगी बटर लगा के। इसको ऐसे लो फ्लेम में मैं थोड़ा सा ग्रिल कर दूंगी दोनों तरफ से। इसको थोड़ा सा ऐसे प्रेस कर दीजिए तो ग्रिल का इफेक्ट आएगा। ये अब हमारा बन गया है।